नमस्कार आप देखरें न्यूजबर इंडिया आपके साथ मैं हुंका जो नरायन उत्राखंड में इस वक्त सियासी भूचा लाया हुआ है तमाम ऐसे कॉंग्रिस के नेता है जो बाकी हो गए है तो क्या वाकी कॉंग्रिस के नेता अब बीजेपी में शामिल होने जा रहे है इसी पर ज्यादा जानकारी के लिए उत्राखंड के ब्यूरो चीफ सुभाश कॉड हमारे साथ लाइफ जुड़ गए है सुभाश क्या कहता उत्राखंड का समीकरण क्या वाकी 2016 जैसा अतिहास दोहराया जाएगा जी बिल्कुल यह कहा जा सकता है कि कॉंग्रिस के घर में कुछ भी ठीक ठाक नजर नहीं आ रहा तक शायद इस बार जो समीकरण होंगे वे बहत अलग होंगे और शायद कहीं न कहीं उन बड़े नेताओं पर उन बड़े इमांदार नेताओं पर भरोजा किया जाएगा जो पार्टी के लिए बहुत हुबी काम करते वे नजर आये थे और चुनाओं में भी जिन्होंने बहतर प्रदेशन किया साथ ही पार्टी को मजबूत करने की भी जो कोशिश कर रहे थे लेकिन ऐसा कुछ नजर नहीं आया है क्योंकि जिस तरीके से करन महरक को परदिश उसके साथ ही दूसरी तरफ नेता प्रतिफक्ष यह कहा जा सकता है कि यह इश्पाल आरे को बना दिया गया तो उसके बाद से ही पार्टी के अंदर बगावत तेज हो गए जो विदायक थे जो जीत पर विदान सबब पहुँचे थे वो बगावत करने उतर पड़े और सब उनका भी स्वगत करेंगे क्योंकि हम चाते हैं धार्चुला के जनता चाहती है कि प्रदेश का विकास हो और धार्चुला का भी हो जाये ती मुक्षय मंतरी हमारे से चुने जाते हैं तो शेतर का भी विकास होगा यानि कि यह साफ है किesper आवर्द की पर्दे की पीचे और वो भी गड़वाल मंडल के नेताओं में शुमार हैं। वह अगर नेता प्रतिपक्ष की बात कर जाए प्रितम सिंग। वह भी गड़वाल के थे। तो इसमें ये ज़रूरी नहीं है कि जो गड़वाल मंडल है या कुमाउ मंडल है इसकी लड़ाई। सबसे महतपूर हरी श्रावत चाहते थी कि गड़वाल को फिर से एक बार प्रदेश सत्यक्ष बनाया जाए क्योंकि उनके पास कारेकाल कम था कम समय पर बहतर प्रदेशन के उमीद जो हाई कमाने वो कैसे लगा सकता है जब तुम भी था है उनके पास नहीं थी तो यह उमीद की जा रही थ फिनेता प्रती परक्षा है करन महरा की बात की जाते तो वह किस खेमे से आते हैं क्योंकि वो प्रदेश अधियक्ष बनाये गये हैं घरीर उडियक्ष अपनी टीम को मजबूत करने की कोशिश में चुटे था और यहीं वजा है कि नाराज़गी बढ़ गए लेकिन बड़ी नाराज़गी के वल यहीं नहीं परते सद्यक्ष और नेता परतिपक्ष नहीं बलकि अब इस सिती ऐसी हो गई हो कि लगभग आठ से दस विधाय कॉंग सब्सक्राइब के साथ यह सभी विधायक के हैं कि 2016 को जो इतहास है वो दोर आया जाएगा उत्राखंड में बिल्कुल यह हो सकता है लेकिन 2013 की सिती इस समय की सिती से बहुत खर आलग है उसकी मुख्या वज़ाई है कि 2016 में जो सरकार थी जो वर्तमान में सरकार काम कर रहे जो सरकार को गिराने की कोशिश की गई थी लेकिन अभी की सिती बेहद अलग है कॉंग्रेस विपक्ष में है और विपक्ष में ही लडाई बहुत जाता है अब विपक्ष में भी एक और विपक्ष खरड़ा करने की कोशिश के तमाम नेता है वो कर रहे हैं वो चाहते हैं कि वो एक अलग पार्टी बनाएं अलग नेता प्रतिपक्ष बनें और उसके साथ ही वो कॉंग्रेस को अलविदा कह दें लेकिन हाला कि अभी मंधन का दौर जरूर जा रहे है क्योंकि करन महरा ने आज पत्रकार वारते करते वे लेकिन जो खुटबाजी कॉंग्रेस के अंदर नहीं है लेकिन जो खुटबाजी है वो खुले मंध से नजर आ रही है सबी बड़े नेता कही ना कही नाराज नजर आ रहे है और सबसे महत्तु कुन चीज़े है कि आज एक महत्तु कौन बैटक भी चलिए बहुत शुक्रिया आपका तमाम अपडेट हम तक पहुचाने के लिए तो अब देखना ये हुगा कि उत्राखन में जो कॉंग्रेस के बगावत तेवर है वो कब तक खत्म हो पाती है और जो बगावती आग है वो कब तक बुझ पाती है फिलाल के लिए इतना ही आप बनी रहिए न्यूस पालिंटिया के साथ